नमस्कार दोस्तों, Kamyabitak यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। आज हम भूगोल के पिछले दस वर्षों में पूछे गए प्रश्नों का अभ्यास करेंगे। ये प्रश्न हमारे एमसीक्यू के आधारित होंगे और एक एक प्रश्न का कंप्लीट विश्लेषण कराया जाएगा। आपको बता देते हैं कि हम जो भी प्रश्न आएगा उस प्रश्न का पूरा विश्लेषण करेंगे कंप्लीट, और आपको उस प्रश्न से क्या-क्या प्रश्न भी आ सकते हैं ये भी आपको बताया जाएगा। वीडियो को अंत तक जरूर देखें और वीडियो को अपने दोस्तों को भी शेयर कर दें। यदि वीडियो आपको अच्छी लगे तो आप मुझे लाइक कर सकते हैं, यदि नहीं लगे तो आप बिल्कुल ना लाइक करें, पर शेयर जरूर कर दें ज़्यादा से ज़्यादा। तो देरी ना करते हुए शुरू करते हैं। भूगोल का पहला पार्ट है ये, हमारे लगभग छः सात पार्ट आने वाले हैं। तो शुरू करते हैं। पहला प्रश्न क्या है? नेलोंग घाटी किस राज्य में स्थित है? ऑप्शन ए है हिमाचल प्रदेश, ऑप्शन बी है सिक्किम, ऑप्शन सी है जम्मू और कश्मीर, ऑप्शन डी है उत्तराखंड। तो नेलोंग जो घाटी है वह उत्तराखंड में है। अब हम बात कर लेते हैं नेलोंग घाटी कहाँ स्थित है और किस देश के बॉर्डर पर है और इसे किस अन्य नामों से भी जाना जाता है। तो शुरू करते हैं। इसका उत्तर तो है उत्तराखंड में है नेलोंग घाटी। नेलोंग घाटी उत्तरकाशी जिले में स्थित नेलोंग गांव के आसपास का क्षेत्र है, जो उत्तरकाशी से लगभग, यहाँ पर देखो, ये देखो चित्र देख सकते हो, ये उत्तराखंड का चित्र है, ये वाला, ये पूरा उत्तराखंड का चित्र है। और इसमें आपको बताएं नेलोंग घाटी कहाँ है। यह उत्तरकाशी से 115 किलोमीटर की दूरी पर समुद्र तल से 11,000 मीटर की ऊंची ऊंचाई पर स्थित है। यह घाटी गंगोत्री नेशनल पार्क का एक भाग है। यह गंगोत्री नेशनल पार्क का भाग है। नेलोंग घाटी को के दृश्य और जलवायु काफ़ी हद तक लद्दाख स्पीति घाटी से मिलते हैं। इस वजह से नेलोंग घाटी को उत्तराखंड का लद्दाख भी कहा जाता है। तो दूसरा प्रश्न बनेगा कि नेलोंग घाटी का दूसरा नाम क्या है? उसका उत्तर होगा उत्तराखंड का लद्दाख। या उत्तराखंड के लद्दाख से किस घाटी को जाना जाता है जाता है? तो इसका उत्तर होगा नेलोंग घाटी। नेलोंग घाटी 11,400 किलोमीटर फीट की ऊंचाई पर भारत और चीन सीमा के पास स्थित है। यहाँ पर देखो, ये भारत और चीन की सीमा है, ये यहाँ पर स्थित है नेलोंग घाटी। और यह लद्दाख से दृश्य में और जलवायु से काफ़ी मिलती जुलती है, इसलिए इसे उत्तराखंड का लद्दाख भी कहा जाता है। और यह भारत और चीन की सीमा पर स्थित है। अब हम बात कर लेते हैं उत्तराखंड के बारे में। उत्तराखंड का पुराना नाम था वो उत्तरांचल था। उत्तराखंड का जो गठन था वह 9 नवंबर 2000 को हुआ। उत्तराखंड की सीमा दो राज्यों से लगती है, हिमाचल प्रदेश पश्चिम में और दक्षिण पश्चिम, दक्षिण और दक्षिण पूर्व में उत्तर प्रदेश से लगती है। हिमा उत्तराखंड की सीमा दो देशों से भी लगती है, पूर्व में नेपाल है और उत्तर में चीन तिब्बत है। उत्तराखंड का राजकीय चिन्ह है अशोक की लाट के नीचे तीन पर्वत चोटियां, उसके नीचे गंगा का की चार लहरों का अंकित किया गया है। अशोक की लाट नीचे सत्यमेव जयते लिखा हुआ है। राजकीय पुष्प है इसका ब्रह्म कमल, स्थानीय नाम इसका कोलपग कहते हैं और वैज्ञानिक नाम इसका इसका सोसुरिया अबलेवेटा है। राजकीय पशु इसका कस्तूरी मृग है। भाषा इसकी हिंदी है और दूसरी भाषा 2010 से संस्कृत कर दी है। राज्य की विधायिका एक सदनीय है, एक सदन विधानसभा है। विधानसभा सदस्यों की संख्या इसमें इकहत्तर है, सत्तर तो निर्वाचित होते हैं और एक मनोनीत है। लोकसभा की सीट इसमें पाँच हैं और राज्यसभा की सीट इसमें तीन है। तो अगला प्रश्न है, निम्नलिखित भारत में निम्नलिखित में से कौन सा चट्टान श्रृंखला रॉक सिस्टम नवीनतम है? ऑप्शन ए है विंध्य, ऑप्शन बी है कड़प्पा, ऑप्शन सी है धारवाड़, ऑप्शन डी है गोंडवाना। तो इसका उत्तर है ऑप्शन डी धारवाड़ क्रम की चट्टानें रॉक सिस्टम चट्टान या चट्टान श्रृंखला कहलाती हैं। तो अब इसका विश्लेषण जान लेते हैं। भारत में पृथ्वी के सभी भूवैज्ञानिक कालों से निर्मित चट्टानें पाई जाती हैं, इसलिए भारत की भूवैज्ञानिक संरचना विविधतापूर्ण है। चट्टानों की विविधता के कारण भारत में विविध तरह के खनिज पाए जाते हैं। भूवैज्ञानिक इतिहास के आधार पर भारत में पाई जाने वाली चट्टानों का क्रम इस प्रकार है। आर्कियन क्रम की चट्टानें, धारवाड़ क्रम की चट्टानें, कड़प्पा कटप्पा कड़प्पा क्रम की चट्टानें, विंध्यन क्रम की चट्टानें, गोंडवान क्रम की चट्टानें, दक्कन ट्रैप, टर्शियल और क्वाटनरी क्रम की चट्टानें। अब इनका एक एक करके इनका पूर्ण विश्लेषण करेंगे। तो पहली है आर्कियन क्रम की चट्टानें। ये सबसे प्राचीन और प्राथमिक आग्नेय चट्टानें हैं, क्योंकि इनका निर्माण तप्त व पिघलती हुई पृथ्वी के ठंडे होने के दौरान हुआ था। वर्तमान में अत्यधिक रूपांतर के कारण इन चट्टानों का मूल रूप नष्ट हो चुका है। इन चट्टानों में जीवाश्म नहीं पाए जाते। आर्कियन क्रम की चट्टानें मुख्य रूप से कर्नाटक, तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश, मध्य प्रदेश, उड़ीसा, झारखंड के छोटा नागपुर का पठार, दक्षिण पूर्व राजस्थान में और मध्य प्रदेश के बुलंद बुंदेलखंड में पाई जाती हैं। दूसरी क्रम की चट्टानें धारवाड़ क्रम की चट्टानें। इन चट्टानों का निर्माण आर्कियन क्रम की चट्टानों के अपवर्तन व निक्षेपण से हुआ है, इसलिए ये अवसादी चट्टानें हैं। ये सबसे पुरानी अवसादी चट्टानें हैं। इन चट्टानों को जीवा इन चट्टानों में भी जीवाश्म नहीं पाए जाते। जीवाश्म न पाने के दो कारण हैं, या तो उस समय जीवों की उत्पत्ति नहीं हुई थी या फिर लंबा समय बीत जाने के कारण इन चट्टानों के जीवाश्म नष्ट हो गए थे।
अरावली पर्वत जो कि विश्व की सबसे प्राचीन वलित पर्वत है, का निर्माण इस क्रम की चट्टानों से हुआ है। तो एक प्रश्न बनेगा कि अरावली पर्वत माला का निर्माण किससे हुआ है, तो इसका उत्तर होगा धारवाड़ क्रम की चट्टानों से हुआ है और अरावली सबसे प्राचीन वलित पर्वत श्रृंखला है। इन इस क्रम की चट्टानों कर्नाटक के धारवाड़ व शिमोगा जिले में पाई जाती हैं। तो ये कर्नाटक के धारवाड़ और सिगो सिगोमा जिले में पाई जाती है, इसलिए इसलिए इनका नाम धारवाड़ नाम रख दिया गया। इसके अलावा ये चट्टानें कावेरी नदी घाटी, वेल्लार जिला, जबलपुर की सासर पर्वतमाला, नागपुर और गुजरात की चंपानेर पर्वतमाला पाई जाती है। उत्तर भारत में धारवाड़ क्रम की चट्टानें हिमालय की लद्दाख, जास्कर, गढ़वाल, कुमायूं श्रेणी में पाई जाती हैं। आप बता देते हैं और मैप में देखें यहाँ पर पाई जाएंगी ये हिस्से में, ये जास्कर श्रेणी है यहाँ जम्मू कश्मीर में, मकालू नेपाल में है, यहाँ पर्वत श्रृंखला यहाँ पर पाई जाती हैं। धारवाड़ क्रम की चट्टानें आर्थिक दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण है, क्योंकि अधिकांश धात्विक खनिज इस क्रम की चट्टानों में पाए जाते हैं। तो सबसे ज़्यादा धात्विक खनिज पाए जाते हैं वो धारवाड़ क्रम की चट्टानों में पाई जाती हैं। अरावली श्रेणी बालाघाट, रीवा, छोटा नागपुर आदि क्षेत्रों के अलावा लद्दाख, जास्कर, कुमायूं पर्वत जैसी श्रेणियाँ जो स्पीति घाटी के निकट विकृता श्रेणी आदि शिखरों व गो में पाई जाती हैं। ये चट्टान भारत में पाई जाने वाली चट्टानों में आर्थिक दृष्टि से सबसे महत्वपूर्ण चट्टानें हैं। देश की लगभग सभी प्रमुख धातु जैसे सोना, मैंगनीज, लोहा, तांबा, टंगस्टन, क्रोमियम, जस्ता आदि इन चट्टानों में पाया जाता है। इन्हीं चट्टानों में क्यूपराइट, इल्मेनाइट, सीसा, सुरमा, वोल्फ्राम, अभ्रक, कोबाल्ट, एस्बेस्टस, गार्नेट, संगमरमर सॉरी संगमग संगमरमर, कोरंडम खनिज आदि प्राप्त होते हैं। सोना कर्नाटक में क्वार्ट्ज चट्टानों की अधिकता होने के से कोलार और धारवाड़ की घाटी में बहुतायत मिलता है। तो सबसे ज़्यादा सोना है वो कर्नाटक में पाया जाता है।
लोहा झारखंड में पाया जाता है। झारखंड के बाद उड़ीसा, गोवा, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, कर्नाटक में अधिक मिलता है। धारवाड़ काल में ही अरावली पहाड़ियों का निर्माण मोड़दार पर्वतों के रूप में हुआ। इसके बाद यह समतल हो गई। यह संसार की सबसे पुराना मोड़दार पर्वत भी माना जाता है। अगली क्रम की चट्टानें हैं कड़प्पा क्रम की चट्टानें। ये अवसादी चट्टानें हैं क्योंकि इनका निर्माण धारवाड़ क्रम की चट्टानों के अपवर्तन व निक्षेपण से हुआ है। आंध्र प्रदेश के कड़प्पा जिले में इन क्रम की चट्टानें अर्धवृत्ताकार क्षेत्र में विस्तृत पाई जाती हैं, इसलिए इनका नाम कड़प्पा रखा गया। ये चट्टानें बलुआ पत्थर, चूना पत्थर, एस्बेस्टस, संगमरमर की चट्टानों के लिए प्रसिद्ध है। कड़प्पा चट्टानें राजस्थान में भी पाई जाती हैं। तो यह दो जगह पाई जाती हैं, आंध्र प्रदेश और राजस्थान में पाई जाती हैं कड़प्पा क्रम की चट्टानें। अब दूसरी है विंध्यन क्रम की चट्टान। ये चट्टानें अवसादी चट्टानें हैं क्योंकि इनका निर्माण कड़प्पा चट्टानों के बाद अवसादों के निक्षेपण से हुआ है। इन चट्टानों में जीवाश्म के भी प्रमाण पाए जाते हैं। विंध्यन क्रम की चट्टानें मालवा का पठार, सोन घाटी, बुंदेलखंड आदि प्रदेशों में पाई जाती हैं। इस संरचना की चट्टानों का उपयोग इमारतों व घरों का निर्माण के लिए किया जाता है। लाल किला, जामा मस्जिद, सांची का स्तूप जैसी अन्य अन्य ऐतिहासिक इमारतों का निर्माण इस संरचना में पाई जाने वाली लाल बलुआ पत्थर की चट्टानों से हुआ है। इसके अलावा चूना पत्थर, डोलोमाइट आदि चट्टानें भी इस संरचना में पाई जाती हैं। मध्य प्रदेश की पन्ना की घाटी, पन्ना की घाटी या खाने, कर्नाटक की गोलकुंडा की खाने, यहाँ पर हीरा प्राप्त होता है। विंध्यन क्रम की चट्टानों में ही स्थित है। तो विंध्यन क्रम की चट्टानें सोना और सोना और हीरे के लिए अति महत्वपूर्ण होती हैं। ये मध्य प्रदेश आदि राज्य में कुछ हिस्सा राजस्थान और आदि में पाई जाती हैं। अगली है गोंडवाना क्रम की चट्टानें। इन चट्टानों का निर्माण कार्बनीफेरस से जुरासिक काल के बीच हुआ है। भारत में गोंडवाना चट्टान प्रणाली नवीनतम है। गोंडवाना शब्द की उत्पत्ति मध्य प्रदेश के गौड़ क्षेत्र के नाम पर हुई है। भारत का अधिकांश कोयला गोंडवाना क्रम की चट्टानों में पाया जाता है। कार्बनीफेरस काल के दौरान प्रायद्वीपीय भारत में अनेक दरारों का निर्माण हुआ। इन दरारों के सहारे भूमि के धंसने से बेसिन नुमा गतों का निर्माण हुआ। इन्हीं गतों से तत्कालीन वनस्पति के दबने से उस पर हुई ताप व दाब की क्रिया से कोयले का निर्माण हुआ है। वर्तमान में कोयला भारत की दामोदर, सोन, महानदी, गोदावरी, वर्धा आदि नदी घाटियों में पाया जाता है। तो ध्यान रखें, कोयला कहाँ पाया जाता है? भारत की दामोदर, सोन, महानदी और गोदावरी, वर्धा नदी नदी घाटियों में पाया जाता है कोयला। दक्कन ट्रैम की चट्टानें। दक्कन ट्रैम की चट्टानों को मेजोइक युग के अंतिम समय के अर्थात क्रेटास काल में प्रायद्वीपीय भारत में हुई दरारी ज्वालामुखी क्रिया से सीढ़ीनुमा दक्कन ट्रैप का निर्माण हुआ है। इसमें बसाल्टीय चट्टानें पाई जाती हैं जो बहुत ही कठोर होती हैं। दीर्घकाल में इसके निक्षेपण से काली और रेंगुर मृदा का निर्माण हुआ है। तो प्रश्न बनता है, काली और जिसे काली और रेंगुर जो कपास के लिए अति महत्वपूर्ण हो, हो जाती है मिट्टी, काली और रेगुर मिट्टी, इसका निर्माण किससे हुआ है? तो इसका निर्माण हुआ है दक्कन ट्रैप की चट्टानों से। यह मुख्य संरचना महाराष्ट्र, गुजरात, मध्य प्रदेश, तमिलनाडु में पाई जाती है। टर्शियर क्रम की चट्टानें। टर्शियर क्रम कल्प को कालक्रम के अनुसार चार भागों में बांटा गया है। इओसीन, ओलिगोसीन, मायोसीन और प्लायोसीन। इन चट्टानों का निर्माण इओसीन से लेकर प्लायोसीन काल के दौरान हुआ है। इस कल्प के दौरान हिमालय का निर्माण निम्नलिखित क्रम से हुआ है। बृहद हिमालय का निर्माण ओलिगोसीन काल के दौरान हुआ है। लघु या मध्य हिमालय का निर्माण मायोसीन काल के दौरान हुआ है। शिवालिक हिमालय का निर्माण प्लायोसीन काल के दौरान हुआ है। टर्शियर क्रम की चट्टानें असम, गुजरात, राजस्थान में आदि मिलती हैं और इनमें सबसे ज़्यादा तेल इओसीन और ओलिगोसीन काल की चट्टानों में भी पाया जाता है। अगली चट्टानें क्वाटनरी क्रम की चट्टानें। ये चट्टानें गंगा व सिंधु के मैदान में पाई जाती हैं। आपको थोड़ा मैप में बता देते हैं, गंगा और सिंधु का मैदान ये है, सिंधु नदी यहाँ से, और ये है गंगा का मैदान, इस भाग में पाई जाएंगी ये क्वाटनरी क्रम की चट्टानें। क्वाटनरी युग के काल के अनुसार निम्नलिखित दो भागों में बांटा गया है, प्लीस्टोसीन और होलोसीन काल। उत्तरी और मध्य प्लीस्टोसीन काल में पुरानी जलोढ़ मृदा का मैदान का निर्माण हुआ, जिसे बांगर कहते हैं। जलोढ़ मृदा है जिसे बांगर कहा जाता है। प्लीस्टोसीन के अंतिम समय में लेकर होलोसीन तक जिस नवीन जलोढ़ मृदा का निर्माण हुआ उसे खादर कहते हैं। पुरानी मृदा को बांगर कहा गया और नवीन मृदा को खादर कहा गया। कश्मीर की घाटी का निर्माण, कश्मीर की जो घाटी है वह उसका निर्माण प्लीस्टोसीन काल में हुआ है। कश्मीर की घाटी प्रारंभ में एक झील थी, लेकिन इसमें लगातार मलबे के निक्षेपित होते रहने पर यह घाटी के रूप में बदल गई। इसे करेवा कहा गया है। तो कश्मीर की घाटी को अन्य नाम से जाना जाता है करेवा। कच्छ का रण समुद्र पूर्व में समुद्र का भाग था, लेकिन प्लेइस्टोसीन व होलोसीन काल के दौरान अवसादी निक्षेपण से भर गया। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है? पहला है फोन आल्प्स माउंटेन, बोरा पोलैंड, तीसरा है मिस्ट्रल राइन घाटी, चौथा है खामसीन मिस्र। तो इसका उत्तर है ऑप्शन सी मिस्ट्रल राइन घाटी। भारत में स्थानीय पवनें भूमंडलीय पवनों की तुलना में स्थानीय पवनें संकीर्ण क्षेत्र में संचरित होती हैं। अब भूभाग की विविधता जितनी अधिक होगी स्थानीय पवनें उसका प्रभाव उतना ही अधिक होता है। तो अब जान लेते हैं आंधी क्या होती है। मानसून पूर्व के मौसम के दौरान धूल तूफान मध्य और उत्तर पश्चिम भारत प्रभावित होता है। ये तेजी से चलती हवाएं हैं जो निजी और सार्वजनिक संपत्ति को नुकसान पहुंचाती हैं। यह रोपण विशेषकर आम फसलों के लिए हानिकारक होती है आंधी। दूसरा है काल वैसाखी। सतानी भाषा का अर्थ होता है वैशाख के महीने में आपदा। काल वैशाखी का अर्थ होता है वैशाख के समय में आपदा। गर्मी के मौसम के दौरान भारत के पूर्वी हिस्सों में बहने वाली शुष्क सतानी हवा है। यह उड़ीसा, असम, पश्चिम बंगाल के में भारी वर्षा के लिए जिम्मेदार है काल वैशाखी। इन पवनों को व्यापक क्षति होती है। हालांकि इससे जुड़ी बारिश पूर्व खरीफ फसलों जैसे कि धान, जूट, सब्जियां, फलों के लिए उपयोगी होती है। ये असम में चाय की फसलों के लिए बहुत ही लाभ पहुंचाती है काल वैशाखी। अगला है लू। यह भारत के उत्तरी मैदान में चलने वाली एक गर्म शुष्क हवा होती है जो काफ़ी था सावर गर्मी के मौसम में कर्नाटक के मध्य में उड़ा और कॉफ़ी की खेती के लिए के लिए अति महत्वपूर्ण फायदेमंद होती है। लू जो कर्नाटक में कॉफ़ी होती है उसके लिए बहुत महत्वपूर्ण मानी जाती है लू। अतः यह क्षेत्र में रोजगार सृजन के लिए भी महत्वपूर्ण है। मैंग्रोव सावर, ये पवन तटीय केरल के संचारित होती हैं। मैंग्रोव सावर केरल में चलती हैं। ये आम की खेती के लिए बहुत महत्वपूर्ण होती है। समय से पहले आम के पेड़ों को गिरने से रोकने में भी सहायक होती है मैंग्रोव सावर। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन सा दर्रा लेह की ओर जाता है? ऑप्शन ए जोजिला दर्रा, ऑप्शन बी सिपी शिपकीला दर्रा, ऑप्शन सी चुम्बी दर्रा, ऑप्शन डी बनिहाल दर्रा। तो इसका उत्तर है ऑप्शन ए जोजिला दर्रा लेह की ओर जाता है। जोजिला दर्रा के बारे में जान लेते हैं अब। जोजिला दर्रा लद्दाख के द्रास में 11,650 फीट से अधिक ऊंचाई पर स्थित है और ऐतिहासिक रूप से सर्दियों के मौसम में इसका अधिकांश भाग बंद रहता है। जोजिला दर्रा लद्दाख के कारगिल जिले में स्थित एक उच्च पर्वतीय दर्रा है। तो ये कहाँ है? लद्दाख में स्थित है, कारगिल जिले में। यह लेह और श्रीनगर को जोड़ता है। केंद्र शासित प्रदेश लद्दाख और कश्मीर के बीच एक महत्वपूर्ण लिंक प्रदान करता है। जोजिला दर्रे को बर्फीले तूफान के दर्रे के नाम से भी जाना जाता है, तो इसे बर्फीला तूफान भी कहा जाता है। जोजिला दर्रा सर्दियों के दौरान भारी हिमपात के कारण बंद रहता है। इससे लद्दाख क्षेत्र का संपर्क कश्मीर से कट जाता है। वर्ष 2018 में जोजिला सुरंग परियोजना शुरू की गई। यह एशिया की सबसे लंबी और रणनीतिक दिशात्मक सुरंग है, जो श्रीनगर, कारगिल और लेह के बीच मौसम के संपर्क में सुविधा प्रदान करेगी। हिमालय हिमालय के प्रमुख दर्रे, तो एक साइड है दर्रा, दूसरी साइड है किसको किससे जोड़ेगा और विशेषताएं। बनिहाल दर्रा कश्मीर को बाह्य हिमालय और दक्षिण के मैदान इलाके के साथ जोड़ता है। दूसरा है बारालाचा ला दर्रा हिमाचल प्रदेश के लाहौल को लेह से जोड़ेगा। बारालाचा हिमाचल प्रदेश के लाहौल को लेह से जोड़ने वाला बारालाचा दर्रा। कोंटुला दर्रा यह लेह को कारगिल से जोड़ता है। रोहतांग दर्रा यह कुल्लू घाटी को हिमाचल प्रदेश की लाहौल और स्पीति घाटी से जोड़ता है। सिपली शिपकीला दर्रा हिमाचल प्रदेश को तिब्बत से जोड़ता है। जेलेपला दर्रा सिक्किम को तिब्बत से जोड़ता है। नाथुला दर्रा सिक्किम को तिब्बत से जोड़ता है। लिपुलेख दर्रा भारत की चौडन घाटी को तिब्बत के क्षेत्र से जोड़ेगा और यह उत्तराखंड में स्थित है और यह उत्तराखंड, चीन और नेपाल के ट्राई जंक्शन पर स्थित है। खाटुंगला दर्रा लद्दाख को सियाचिन ग्लेशियर से जोड़ता है और विश्व का सबसे मोटर वाहन योग्य दर्रा भी कौन है? खाटूला दर्रा। बोमडिला दर्रा यह अरुणाचल प्रदेश में पड़ता है। आगे बात करते अगला प्रश्न। सूची एक को सूची दे दो से सम्मिलित कीजिए। नीचे दिए गए कूट से सही उत्तर का चयन कीजिए। तो ए है लानोस, लानोस का है फोर, लानोस का है फोर और स्टेपी, स्टेपी का है यूरोप, घास के मैदान है ये।
पेरीज का है नॉर्थ अमेरिका, उत्तरी अमेरिका और वेल्ड का है अफ्रीका। तो इस प्रकार हमारे इस प्रश्न का उत्तर हो जाता है ए का चार, दो का तीन, सी का एक और डी का दो। तो इस प्रकार इसका ऑप्शन है एक। तो ये सब घास के मैदान हैं। घास के मैदानों के बारे में बात कर लेते हैं। साधारणतः घासों में वे सभी वनस्पति सम्मिलित की जाती हैं जो गाय, भैंस, भेड़, बकरी आदि पालतू पशुओं के चारे के रूप में काम आती हैं। किंतु आधुनिक युग में वनस्पति वर्गीकरण के अनुसार केवल घास के घास कुल के पौधे जैसे कि बांस, मक्का, गेहूं, जौ, बाजरा, दूब, राई, ईख, धान, ज्वार, बाजरा इसके अंतर्गत माने जाते हैं। चरागाह एवं खेल के मैदान आदि होने वाले पौधे जैसे हाथी घास, सूडान घास, डोब घास आदि भी घास माने जाते हैं। विश्व में प्रमुख घास के मैदान दो तरीके के, दो प्रकार के होते हैं। उष्ण कटिबंधीय घास के मैदान, शीतोष्ण कटिबंधीय घास के मैदान। विश्व में पाए जाने वाले कुछ घास के मैदान किस नाम से जाना जाता है? तो स्टेपी यूरोप और उत्तरी एशिया में पाया जाता है, पुस्टाज हंगरी में पाया जाता है, पेरीज संयुक्त राज्य अमेरिका में, पंपास अर्जेंटीना में, वेल्डस दक्षिण अफ्रीका में, डाउन्स ऑस्ट्रेलिया में, कैंटरबरी न्यूजीलैंड में, सवाना अफ्रीका और ऑस्ट्रेलिया में, टैगो यूरोप और एशिया में। अब हम कुछ मैप के थ्रू जान लेते हैं। पंपास दक्षिण अफ्रीका में घास के मैदान हैं, कंपास, सवाना, डाउन्स ऑस्ट्रेलिया में हैं। आगे बात करते हैं अगला प्रश्न, भारत प्रायद्वीपीय की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? तो ऑप्शन ए है उटकमुंडो, ऑप्शन बी है अनाईमुंडी, ऑप्शन सी है डोंडा बेटा, ऑप्शन डी है महालेश्वरपुरम। तो प्रायद्वीपीय भारत की सबसे ऊंची जो चोटी है वो है अन्नाईमुड़ी, जो अन्नाईमुड़ी जो नीलगिरी की पहाड़ियों में पाई जाती है। भारत के प्रायद्वीपीय पर्वत ये वाले, यहाँ पर हम ये प्रायद्वीपीय पर्वत हैं, इसे हम पश्चिमी घाट भी कहा जाता है। तो प्रायद्वीपीय पर्वत सबसे पहला पर्वत है विंध्याचल पर्वत। यह पर्वतमाला गुजरात से लेकर पूर्व उत्तर प्रदेश तक जाती है। तो यहाँ से गुजरात से उत्तर प्रदेश तक जाएगी विंध्याचल पर्वतमाला। विंध्याचल पर्वत ही उत्तर व दक्षिण भारत को स्पष्ट रूप से अलग करती है। तो उत्तर और दक्षिण भारत को अलग करने वाली पर्वतमाला कौन सी? विंध्याचल पर्वतमाला। और इसकी औसत ऊंचाई कितनी? 200 मीटर। और ये कहाँ पड़ती है? तो ये गुजरात और उत्तर प्रदेश में पड़ती है। दूसरी है सतपुड़ा पर्वतमाला, यह मध्य प्रदेश में पड़ती है। सतपुड़ा पश्चिम में राजपीपला से आरंभ होकर छोटा नागपुर, यहाँ से देखो मध्य प्रदेश से लेकर छोटा नागपुर, झारखंड, ये वाला यहाँ तक ये होती है सतपुड़ा पर्वतमाला। छोटा नागपुर के पठार तक विस्तृत है। महादेव और मकाले पहाड़ियाँ भी इस पर्वतमाला का हिस्सा हैं। तो जो महादेव हैं और मकाले की पर्वत पहाड़ियाँ हैं, ये सतपुड़ा का हिस्सा मानी जाती हैं, पर्वतमाला का हिस्सा हैं। 1350 मीटर ऊंची धूपगढ़ चोटी इसकी सबसे ऊंची चोटी है। तो सतपुड़ा पर्वत की सबसे ऊंची चोटी का नाम है धूपगढ़ की चोटी, जिसकी ऊंचाई 1350 मीटर है। अब है पूर्वी घाट की पहाड़ियाँ, इसकी औसतन ऊंचाई छः पंद्रह मीटर है। यह श्रेणी 1300 किलोमीटर तक लंबी है। इस श्रृंखला की सबसे ऊंची चोटी का नाम है महेंद्रगिरी, जो 1501 मीटर है। पूर्वी घाट के अंतर्गत दक्षिण से उत्तर की ओर पहाड़ियों को पालकोंडा, अन्नामलाई, नवादा, शिवराय की पहाड़ियों के नाम से भी जाना जाता है। अब पश्चिमी घाट या सह्याद्री, इसकी औसतन ऊंचाई 1200 मीटर है। यह पर्वत माला 1600 मीटर लंबी है। इस श्रेणी में दो प्रमुख दर्रे पड़ते हैं, थालघाट जो नासिक को मुंबई से जोड़ेगा। यहाँ पर देखो ये है थालघाट, ये वाला जो नासिक को मुंबई से जोड़ता है। और दूसरा है भोरघाट, ये देखो यहाँ पर है भोरघाट जो पुणे को मुंबई से जोड़ेगा। और तीसरा है पालघाट जो कोयम्बटूर को कोची से जोड़ेगा। यहाँ पर तीन दर्रे पाए जाते हैं पश्चिमी घाट सह्याद्री में। अब है अरावली पर्वत श्रृंखला, आपको मैप में दिखा देते हैं अरावली पर्वत श्रृंखला कहाँ पड़ेगी। अरावली पर्वत श्रृंखला जो पड़ती है वो पड़ती है गुजरात में, राजस्थान में, हरियाणा में, दिल्ली में। यह राजस्थान से लेकर दिल्ली दक्षिण पश्चिम तक विस्तृत है। इसकी कुल लंबाई 850 किलोमीटर है। यह विश्व के सबसे पुराने पर्वत माने जाते हैं। गुरु शिखर जो 1722 मीटर इसकी सबसे ऊंची चोटी है। तो अरावली की सबसे ऊंची चोटी का नाम गुरु शिखर है, जिसकी ऊंचाई 1722 मीटर है। इस पर प्रसिद्ध पर्यटक स्थल माउंटेन आबू स्थित है जो राजस्थान में है। प्रायद्वीपीय पर्वतों की सबसे ऊंची चोटी का नाम है अन्नामुंडी, अन्नामलाई की पहाड़ियों में स्थित है। सुदूर दक्षिण में कार्डोमम की पहाड़ियाँ हैं। अब है नीलगिरी की पहाड़ियाँ। नीलगिरी की पहाड़ियाँ पश्चिमी घाट और पूर्वी घाट को आपस में मिलाती हैं और नीलगिरी की पहाड़ियों की सबसे ऊंची चोटी का नाम है दोंडाबेटा चोटी। अगला प्रश्न, भारत के पश्चिमी तटीय क्षेत्र के उत्तरी भागों को किस रूप में जाना जाता है? ऑप्शन ए है कर्नाटक तट, ऑप्शन बी है मालाबारी तट, ऑप्शन सी है कोंकण तट, ऑप्शन डी है कोरोमंडल तट। तो इसका उत्तर है भारत के पश्चिमी तट मैदान को उत्तरी भाग को जाना जाता है कोरोमंडल तट से। अब हम जान लेते हैं भारत के पश्चिमी घाट के बारे में।
ये देखो मैप में देखो, ये है भारत का पश्चिमी घाट, जो आपको मैप दिखाई दे रहा होगा, इसके बारे में जान लेते हैं। पश्चिमी घाट जिसे सह्याद्री पहाड़ी रूप में भी जाना जाता है, वनस्पति और जीवों के अनूपे समृद्ध और अद्वितीय संयोजन के लिए जाना जाता है। इस श्रेणी को उत्तरी महाराष्ट्र में सह्याद्री और केरल के सहा पर्वतमाला कहा जाता है। तो ये कहाँ से कहाँ तक फैली हुई है? महाराष्ट्र से केरल तक फैली हुई है। पश्चिमी घाट जिसे सह्याद्री भी कहते हैं। पश्चिमी घाट और अरब सागर के बीच संकीर्ण तटीय मैदान के उत्तरी भाग को कोंकण तट के रूप में जाना जाता है। मध्य भाग में कनारा और दक्षिण भाग को मालाबार तट या मालाबार तट कहा जाता है। महाराष्ट्र के घाटों में तलहटी के क्षेत्र को देश के रूप में जाना जाता है, जबकि मध्य कर्नाटक राज्य की पूर्वी तलहटी को मलनाडु के रूप में जाना जाता है। दक्षिण और तमिलनाडु या तमिलनाडु इस श्रेणी की नीलगिरी मलाई के नाम से जाना जाता है। इसको यूनेस्को के विश्व धरोहर के रूप में जाना, सॉरी, रूप में स्थल के रूप में मान्यता प्राप्त है। यह अपने उच्च स्तर की जैव विविधता और स्थानिकता के कारण दुनिया के जैविक विविधता के आठ हॉटस्पॉटों में भी शामिल है। कोरोमंडल तट ये है, यहाँ पर कोरोमंडल तट है तमिलनाडु में। प्रायद्वीपीय और दक्षिण पूर्वी छोरा तटरेखा को दिया गया है। यह क्षेत्र चोल राजवंश द्वारा स्थापित रहा। चोल क्षेत्र का मंडल को तमिल के चोल मंडल कहते हैं। वहीं से पुर्तगालियों और फ्रेंच लोगों के बिगाड़ कर कोरोमंडल नाम इसका नाम रख दिया गया। ये हमारा है पश्चिमी घाट, जिसे सह्याद्री भी कहा जाता है। इसमें तीन महत्वपूर्ण दर्रे भी पाते हैं। पहला होता है थालदार दर्रा, जिसे जो मुंबई और नासिक को जोड़ता है। दूसरा है भोर घाट दर्रा, जो मुंबई को कपोलों के मध्य पुणे से जोड़ता है। और है इसमें पलक्कड़ गैप, जिसे पालघाट दर्रा भी कहते हैं, जो कोयम्बटूर तमिलनाडु से केरल को जोड़ता है। फिर है अम्बा घाट दर्रा, रत्नागिरी जिले के कोल्हापुर से जोड़ता है। नाने घाट दर्रा पुणे जिले को जुन्नार शहर से जोड़ता है। अम्बोली घाट दर्रा महाराष्ट्र के सावंतवाड़ी को कर्नाटक के बेलग्राम से जोड़ता है। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन सी सुमेलित है? तो ऑप्शन ए है बखीरा वन्य जीव अभ्यारण्य, गलत है। दूसरा है ओखला वन्य जीव अभ्यारण्य, गलत है। तीसरा है सांडी वन्य जीव अभ्यारण्य, बिल्कुल सही है, उत्तर प्रदेश में। महावीर स्वामी वन्य जीव अभ्यारण्य बस्ती में, बिल्कुल गलत है। तो इस प्रकार हमारे इस प्रश्न का उत्तर हो जाता है ऑप्शन सी सांडी वन्य जीव अभ्यारण्य हरदोई उत्तर प्रदेश में। बेटा आवाज।
अब हम इसका विश्लेषण जान लेते हैं। सांडी वन्यजीव अभ्यारण्य उत्तर प्रदेश के हरदोई जनपद में स्थित है। भारत के राष्ट्रीय उद्यान और वन्यजीव अभ्यारण्य। भारत का पहला राष्ट्रीय उद्यान 1936 में हेली नेशनल पार्क के रूप में स्थापित किया गया था और अब इसका नाम जिम कार्बेट है। यह उत्तराखंड के नाम उत्तराखंड के नाम से भी जाना जा जाता है। जब भारत में 1970 तक भारत में केवल पांच राष्ट्रीय उद्यान थे। संरक्षण क्षेत्रों की श्रेणियाँ। संरक्षण क्षेत्रों की श्रेणी पर दो भागों में बांटा गया है, अभ्यारण्य, दूसरा राष्ट्रीय उद्यान। अब हम जान लेते हैं भारत के राष्ट्रीय उद्यान। तो सरिस्का राष्ट्रीय उद्यान राजस्थान में है। माउंटन आबू राष्ट्रीय उद्यान राजस्थान में है। केवला देवी राष्ट्रीय उद्यान ये भी राजस्थान में है। दर्रा राष्ट्रीय उद्यान राजस्थान में है। कुंभलगढ़ राष्ट्र अभ्यारण्य राजस्थान में है। डेजर्ट राष्ट्रीय पार्क राजस्थान में है। लाल छापर राष्ट्रीय अभ्यारण्य राजस्थान में है। रणथंभौर राष्ट्रीय पार्क राजस्थान में है। कुनो कूनो नेशनल पार्क मध्य प्रदेश में है। पन्ना राष्ट्रीय पार्क मध्य प्रदेश में है। मांडा प्लांट फोसिल राष्ट्रीय पार्क मध्य प्रदेश में है। माधव राष्ट्रीय पार्क मध्य प्रदेश में है। बांधवगढ़ नेशनल पार्क मध्य प्रदेश में है। वन विहार नेशनल पार्क मध्य प्रदेश में है। संजय नेशनल पार्क मध्य प्रदेश में है। कान्हा राष्ट्रीय पार्क मध्य प्रदेश में है। सतपुड़ा राष्ट्रीय पार्क मध्य प्रदेश में है। पेंच राष्ट्रीय उद्यान मध्य प्रदेश में है। चंद्रप्रभा उत्तर प्रदेश में है। दुधवा राष्ट्रीय पार्क उत्तर प्रदेश में है। सुल्तानपुर राष्ट्रीय हरियाणा में है। कलेश्वर राष्ट्रीय पार्क हरियाणा में है। सिरोही राष्ट्रीय पार्क मणिपुर में है। वाल्मीकि वाल्मीकि राष्ट्रीय पार्क बिहार में है। काजीरंगा राष्ट्रीय पार्क असम में है। पलासी हिल्स तमिलनाडु में है। अगला प्रश्न, वायुदाब सबसे कम होता है? ऑप्शन ए शीत ऋतु में, ऑप्शन बी बसंत ऋतु में, ऑप्शन सी हेमंत ऋतु में, ऑप्शन डी ग्रीष्म ऋतु में। तो वायुदाब सबसे कम होता है ग्रीष्म ऋतु में, ऑप्शन डी। अब हम इसका विश्लेषण। वायुमंडल मुख्य गैसों का मिश्रण है जिसमें जलवाष्प और धूल के कण शामिल होते हैं। यद्यपि यह वायु भारयुक्त होती है, लेकिन जन्म से ही अव्यक्त होने के कारण इसका एहसास नहीं होता। वायु के भार के कारण पृथ्वी पर जो दाब पड़ता है उसे वायु दाब कहा जाता है। तो वायु के भार के कारण जो दाब लगेगा उसे वायु दाब कहेंगे। इसके कारण इस प्रकार वायुमंडलीय दाब का अर्थ होता है किसी भी स्थान या समय पर वहाँ की हवा का स्तंभ का भार, उसे वायु दाब।
वायु के इस दाब को जिस यंत्र से मापा जाता है उसे बैरोमीटर कहते हैं। बैरोमीटर से वायु दाब मापा जाता है। आमतौर पर मिलीबार या मिलीमीटर पारा में व्यक्त किया जाता है। समुद्र पर सामान्य दाब एक हज़ार तेरह पॉइंट तीन मिलीबार या उनतीस पॉइंट बानवे इंच पारा। बैरोमीटर दाब बढ़ने पर आमतौर पर मौसम में सुधार होता है। जब बैरोमीटर का दाब बढ़ता है तो मौसम सुधार होगा और जब बैरोमीटर का दाब बैरोमीटर का दाब गिरेगा तो मौसम खराब होगा। सर्दियों में बैरोमीटर दाब अक्सर गर्मियों की तुलना में अधिक होता है, क्योंकि ठंडी हवा गर्म हवा की तुलना में घनी होती है। सभी उच्चतम दाब रिकॉर्ड सर्दियों में होते हैं। वायु दाब ऊंचाई बढ़ने के साथ साथ कम होता है, जबकि तापमान बढ़ने के साथ साथ घटता है। यदि वायु में जल वाष्प की मात्रा अधिक होती है तो दाब कम हो जाता है। जल वाष्प कम होने के दबाव बढ़ जाता है। गर्मियों के मौसम में हवा का दाब सबसे कम होता है, क्योंकि तापमान सबसे गर्म होता है, क्योंकि गर्म हवा ठंडी हवा की तुलना में कम घनी होती है। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से किस पारिस्थितिक तंत्र में अधिकतम पादप जैव भार है? तो पहला है उष्णकटिबंधीय पर्वत वन, बी है उष्णकटिबंधीय वर्षा वन, सी है तापमान पर पर्णपाती वन, डी है मरुस्थलीय झाड़ियाँ। तो इसका उत्तर है बी, उष्णकटिबंधीय वर्षा वन। अधिकतर पादप बायोमास वाला परितंत्र या इसका अवरोही क्रम इस प्रकार है: दलदल, उष्णकटिबंधीय वर्षा वन, प्रवाल भित्ति, शैवाल तल, नदी के मुहाने, शीतोष्ण वन, खेती भूमि, टुंड्रा, खुला महासागर, रेगिस्तान। अब उष्णकटिबंधीय वर्षा वन के बारे में जान लेते हैं। उष्णकटिबंधीय वर्षा वनों में जंतु और वनस्पतियों की सर्वाधिक जैव विविधता पाई जाती है। ये वर्षावत सबसे बड़े कार्बन लिंक के रूप में कार्य करते हैं। पृथ्वी का केवल छः परसेंट भाग पर उष्णकटिबंधीय वर्षा वनों का ढका हुआ है। तो प्रश्न आएगा, पृथ्वी पर कितने प्रतिशत उष्णकटिबंधीय उष्णकटिबंधीय वर्षा वन है? तो इसका उत्तर होगा छः परसेंट। परंतु विश्व की कुल प्रजातियों को चार बटे पाँच भाग उष्णकटिबंधीय वर्षा वनों में पाया जाता है। तो चार बटे पाँच भाग पर वर्षा वनों में पाया जाता है। यहाँ पर वर्षा हर वर्ष होती है तथा कभी मौसम में शुष्क नहीं होता। उष्णकटिबंधीय वर्षा वनों की उत्तरी सीमाओं के अंतर्गत इस प्रकार के वनों का अत्यधिक विस्तार भारत के उत्तर पूर्वी क्षेत्र के मेघालय, अरुणाचल प्रदेश के नामदफा में पाया जाता है।
जहाँ गर्म और आर्द्र जलवायु के साथ वर्ष भर वर्षा होती है। मेघालय के मेघालय में कर्क रेखा के उत्तर में पाए जाने वाले उष्णकटिबंधीय वर्षावन की अधिकता है। तो उष्णकटिबंधीय वर्षावन मेघालय, अरुणाचल प्रदेश आदि में पाए जाते हैं। नवीनतम निष्कर्ष प्राप्त साक्ष्य के अनुसार उष्णकटिबंधीय वन पर जलवायु परिवर्तन और मानव गतिविधि के दोहरे दबाव के कारण दुनिया की सबसे बड़े वर्षा वन को खतरे में डाल रहे हैं, जो वैज्ञानिक आधार पर ज्ञात प्रत्येक दस प्रजातियों में में से एक का घर है। अब सवाना पारिस्तांत्रिक तंत्र। सवाना पारिस्तांत्रिक तंत्र एक उष्णकटिबंधीय घास का मैदान है, जहाँ वर्षा वर्ष भर वर्षा गर्म तापमान होता है। गर्मियों के में उच्चतम मानसून वर्षा होती है। छोटे या बिखरे हुए पेड़ सवाना घास की विशेषता है। क्लोइड्स क्लोपी नहीं बनाते। सूरज की रोशनी जमीन तक आसानी से पहुंचती है। सवाना के सबसे बड़े क्षेत्र हैं वर्षा वन। सवाना सबसे अफ्रीका में पाया जाता है। सवाना वन दक्षिण अमेरिका में, ऑस्ट्रेलिया में, एशिया में, भारत में, म्यांमार, बर्मा, थाईलैंड, मेडागास्कर में पाए जाते हैं। अमेज़न वर्षा वन से संबंधित प्रमुख बिंदु। ये विशाल उष्णकटिबंधीय वर्षा वन हैं जो उत्तरी दक्षिण अमेरिका के अमेज़न नदी और इसके सहायक नदियों के जल के बेसिन में मौजूद हैं, जो लगभग छः करोड़ वर्ग किलोमीटर क्षेत्र को कवर करते हैं। उष्णकटिबंधीय वन वितान वन होते हैं जो भूमध्य रेखा या उत्तर दक्षिण के 18 डिग्री के भीतर पाए जाते हैं। ये मौसमी रूप में या पूरे वर्ष में 200 सेंटीमीटर से अधिक वर्षा इनमें होती है। तो जो हमारा अमेज़न है वो सबसे बड़े दक्षिण अमेरिका के वन हैं। अगला प्रश्न है, वर्षा की मात्रा वर्षा की मात्रा किन पर निर्भर करती है? ऑप्शन ए वायुदाब पर, ऑप्शन बी वातावरण में आर्द्रता, ऑप्शन सी चक, जल चक्र, ऑप्शन डी तापमान। तो वर्षा की मात्रा निर्भर करती है वातावरण के आर्द्रता पर। अब इसका विश्लेषण जान लेते हैं। वर्षा की मात्रा कई कारणों से प्रभावित होती है। मुख्य कारण है वातावरण में आर्द्रता। भारी वर्षा के लिए जिम्मेदार अन्य कारक दाब होता है, हवा की गति होती है और दिशा होती है, विकिरण और तापमान है। वर्षा की मात्रा वायुमंडल में जलवाष्प की मात्रा पर निर्भर करती है। वायुमंडलीय आर्द्रता, हालांकि वायुमंडल में जलवाष्प का अनुपात कम है, शून्य से लेकर चार प्रतिशत तक, फिर भी किसी भी स्थान के मौसम जलवायु पर इसका प्रभाव पड़ता है। जब जल वायुमंडल के तीनों रूप में उपस्थित रह सकता है, जल वाष्प के रूप में गैसीय अवस्था में भी रह सकता है, जल की बूंदों के रूप में तरल अवस्था में भी रह सकता है और हिम कणों के रूप में भी कठोर अवस्था में रह सकता है जल। ये तीनों रूप आपस में मिलकर किसी स्थान से वायुमंडल की आर्द्रता का निर्धारण करते हैं। इस प्रकार हम वायुमंडल की उपस्थिति जलवाष्प की मात्रा को आर्द्रता कहते हैं।
जलवाष्प के स्रोत। जलवाष्प <clears throat> महासागरों के धरातल जलवाष्प के सबसे बड़ा स्रोत माना जाता है। पृथ्वी पर मौजूदा जल, वनस्पतियों, दलदली भूमि भी थोड़ी मात्रा में वायुमंडल की जलवाष्प प्रदान करते हैं। जल चक्र। धरातल में वायुमंडल की और वायुमंडल के धरातल में आर्द्रता लेन देन के नियंत्रण चक्र चलता रहता है। कुछ महत्वपूर्ण तथ्य है, जिन स्थानों पर तापमान जितना अधिक होगा वहाँ की वायु में आर्द्रता ग्रहण करने की शक्ति उतनी ही अधिक होगी, जबकि ठीक इसके विपरीत तापमान कम होने पर हवा की नमी सोखने की शक्ति कम हो जाती है। इसलिए विषुवत रेखा हवाओं से आर्द्रता ग्रहण करने की शक्ति उच्च अक्षांश वाली हवाओं से अधिक होती है। ठीक इसी प्रकार ऊंचाई बढ़ने के साथ साथ आर्द्रता तेजी से कम होती है। वायुमंडल की आर्द्रता का स्थानांतरण अक्षांशीय पट्टियों के बीच होता है। अगला प्रश्न, काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान किस प्रजाति के लिए प्रसिद्ध है? ऑप्शन ए है शेर, ऑप्शन बी है मगरमच्छ, ऑप्शन सी है गेंडा, ऑप्शन डी है टाइगर। तो इसका उत्तर होता है ऑप्शन सी गेंडा के लिए प्रसिद्ध है। ये पहले हम जान लेते हैं काजीरंगा नेशनल पार्क कहाँ है। काजीरंगा नेशनल पार्क है असम में। काजीरंगा नेशनल पार्क असम राज्य में स्थित है। लगभग बयालीस हज़ार नौ सौ छियासठ हेक्टेयर में फैला हुआ है। यह ब्रह्मपुत्र नदी घाटी के प्रमुख बाढ़ क्षेत्र में स्थित है। कानूनी दर कानूनी दर्जा इसे उन्नीस सौ चौहत्तर में राष्ट्रीय उद्यान घोषित किया गया था और इसे उन्नीस सौ पचासी में यूनेस्को की विश्व धरोहर की सूची में शामिल किया गया। प्रमुख प्रजातियां। काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान पांच बड़े जीवधारियों के लिए प्रसिद्ध है। पहला गेंडा, बाघ, हाथी, एशियाई जंगली भैंस, पूर्वी बारहसिंगा शामिल है। असम के अन्य राष्ट्रीय उद्यान। असम के डिब्रू राष्ट्रीय उद्यान, असम मानस, नामेरी, राजीव गांधी औरंग नेशनल उद्यान, देहिंग पटकई नेशनल पार्क, ये सभी असम में। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन बृहस्पति का उपग्रह नहीं है? Option A Europa, option B Ganymede, option C Callisto, option D Deimos. तो इसका उत्तर है डीमोस बृहस्पति ग्रह का उपग्रह नहीं है। तीन है। अब हम इसका विश्लेषण। मंगल के दो उपग्रह हैं डीमोस और फोबोस। डीमोस और फोबोस मंगल ग्रह के उपग्रह हैं। अब बृहस्पति ग्रह के बारे में जान लेते हैं। बृहस्पति ग्रह सूर्य से पांचवी पंक्ति में बृहस्पति और सौरमंडल का सबसे बड़ा ग्रह बृहस्पति होता है। अन्य सभी ग्रहों के मुकाबले दोगुने से अधिक बड़ा होता है। बृहस्पति शनि, यूरेनस और नेपच्यून की जोवियन ग्रह या गैसियस विशालकाय ग्रह कहा जाता है। इसमें वायुमंडल की मोटी परत पाई जाती है जिसे ज़्यादातर हीलियम और हाइड्रोजन गैस होती है। बृहस्पति लगभग हर दस घंटे में एक बार घूर्णन एक जैवियन दिवस करता है, परंतु सूर्य की परिक्रमा एक जैवियन वर्ष करने में इसे लगभग बारह वर्ष लगते हैं। बृहस्पति के पचहत्तर से अधिक चंद्रमा हैं। बृहस्पति के चार सबसे बड़े चंद्रमाओं को इटालियन खगोलशास्त्री गैलीलियो गैलीली द्वारा पहली बार 1610 में इन ग्रहों को देखा गया था और इन ग्रहों का नाम गैलीलियन उपग्रह कहा जाता है। इसके नाम है आयो, यूरोपा, गैनीमेड और कैलिस्टो। वर्ष उन्नीस सौ उनासी में वायेजर मिशन ने बृहस्पति की धूलि वलय प्रणाली की खोज की थी। अगला ग्रह है मंगल ग्रह। यह सूर्य की दूरी से क्रमशः में चौथा ग्रह होता है। मंगल ग्रह मंगल ग्रह पृथ्वी के आकार का लगभग आधा होता है। पृथ्वी के समान तक कक्षा और घूर्णन में होता है। मंगल ग्रह सूर्य की परिक्रमा 24.6 घंटे में पूरा करता है। पृथ्वी पर लगभग एक दिन 23.9 घंटे के समान है। मंगल ग्रह घूर्ण अक्षीय सूर्य के ओर और अपनी कक्षा तल के अपेक्ष 25 डिग्री तक झुका हुआ है। यह पृथ्वी के अक्षीय झुकाव 23.4 डिग्री के समान है। पृथ्वी की भांति मंगल ग्रह भी अलग अलग मौसम पाए जाते हैं, लेकिन ये पृथ्वी के मौसम की तुलना में अधिक समय तक अपरिवर्तित रहते हैं, क्योंकि मंगल ग्रह की अवस्थिति दूर है। इससे सूर्य की परिक्रमा करने के अधिक समय लगता है। मंगल ग्रह के दो सौल कहते हैं। सौर दिवस का छोटा रूप होता है। उपग्रह हैं मंगल के फाबोस और डीमोस। अगला प्रश्न, नागा खा नागा खासी गारो पहाड़ियाँ स्थित हैं। ऑप्शन ए पूर्वांचल पर्वतमाला, ऑप्शन बी को काराकोरम पर्वतमाला, ऑप्शन सी जास्कर पर्वतमाला, ऑप्शन डी हिमालय पर्वतमाला। तो इसका उत्तर है पूर्वांचल पर्वतमाला। इसका विश्लेषण जान लेते हैं। तो लद्दाख और काराकोरम श्रेणी के समान पूर्वांचल श्रेणी भारत के उत्तर पूर्व में हिमालय पर्वत श्रेणी का भी विस्तार है। इस श्रेणियों के लिए अंतर्गत नागा खासी और गारो पहाड़ियाँ स्थित हैं। पूर्वांचल की पहाड़ियाँ हिमालय पर्वत के इस भाग में विद्यमान पहाड़ी की दिशा उत्तर से दक्षिण है। ये पहाड़ी अधिकांश छोटे बड़े नदी नाले द्वारा विभाजित होती हैं। इन पहाड़ी को विभिन्न स्थानीय नामों से जाना जाता है, जैसे उत्तर में इसे पटकाई बूम कहते हैं, नागा पहाड़ियाँ, मणिपुर पहाड़ी और दक्षिण के मिजो या लुसाई पहाड़ियाँ इन्हें कहा जाता है। गारो खासी जयंतिया नागा मिजो पहाड़ी मिलकर पूर्वांचल रेंज बनाते हैं। गारो खासी जैसी उल्लिखित पहाड़ियों में मेघालय के शिलांग को शामिल किया गया है। पूर्वांचल रेंज मुख्य रूप से पटकाई, बरेल, मणिपुर, मिजोरम, नागा हिल्स पहाड़ियाँ शामिल हैं। नीची पहाड़ियाँ इस श्रेणी के अनेक जनजातीय झूम खेती करती हैं।
बराक मेघना की सहायक मणिपुर और मिजोरम की प्रमुख नदी है। मणिपुर घाटी के मध्य में लोकटक झील स्थित है, जो चारों ओर से पहाड़ी से घिरी हुई है। मोलेसिस बेसिन कहे जाने वाले मिजोरम का निर्माण मृदुल और असंगठित चट्टानों से हुआ है। मणिपुर के पूर्व भाग में बहने वाली नदियां हैं चिद चिदविन नदी म्यांमार से प्रभावित इरा, इरावती की सहायक नदी है। अगला प्रश्न, पृथ्वी के ऊपर वायुमंडल की कुल कितनी परत होती हैं? ऑप्शन ए चार, ऑप्शन बी पाँच, ऑप्शन सी दो, ऑप्शन डी तीन। तो इसका उत्तर है ऑप्शन ए चार परत होती हैं। वायुमंडल वातावरण में तापमान के आधार पर परतें होती हैं। ये प्राथमिक परतें हैं क्षोभमंडल, समताप मंडल, मध्य मंडल और तापमंडल। यानी पृथ्वी के वायुमंडल में कुल चार प्राथमिक परतें होती हैं। पृथ्वी की सतह से लगभग 500 मीटर ऊपर एक और क्षेत्र को बाह्यमंडल या एक्सोस्फीयर कहा जाता है। वायुमंडल की परत कौन कौन सी है? क्षोभमंडल स्ट्रेटोस्फीयर, दूसरी है समतापमंडल स्ट्रेटोस्फीयर, तीसरी है मध्यमंडल मेसोस्फीयर और पांचवी है थर्मोस्फीयर और इसके भी दो भाग है आइनोस्फीयर और एक्सोस्फीयर। अब हम वायुमंडल की परतों के बारे में जान लेते हैं। तो पहली है क्षोभमंडल। यह पृथ्वी की सतह से सबसे नजीक होती है। इसकी ऊंचाई लगभग 16 किलोमीटर रेखा से ध्रुवों 8 किलोमीटर की ओर घटती है। ये सभी मौसम घटनाएं इसी में संपन्न होती हैं। तो क्षोभमंडल में सभी मौसम घटनाएं होती हैं। यह अन्य सभी परतों से घनी और यहाँ पर जलवाष्प, धूलकण, आर्द्रता आदि मिलते हैं। मौसम संबंधी अधिकांश पर्वत परिवर्तनों के लिए क्षोभमंडल ही उत्तरदायित्व है। तो मौसम की सभी जो घटनाएं होगी वो क्षोभमंडल में होती हैं। इस परत में ऊंचाई के साथ साथ तापमान घटता है। प्रत्येक एक सौ पैंसठ मीटर या एक डिग्री सेल्सियस तापमान की कमी हो जाती है। इसे सामान्य ताप ह्रास दर कहते हैं। ताप ह्रास दर केवल ऊंचाई से नहीं बल्कि अक्षांशों से भी प्रभावित होती है। इस नियम के अनुसार यह उच्च तापमान वाले धरातल से उच्च तथा निम्न ताप वाले धरातल के निम्न होती है। क्षोभमंडल के ऊपर शीर्ष पर स्थित क्षोभ मंडल सीमा इसे समताप मंडल से अलग करती है। इसे संवहन मंडल भी कहा जाता है। अगली है समताप मंडल। इसकी ऊंचाई 50 किलोमीटर तक होती है और तापमान की ऊंचाई के साथ साथ इसमें वृद्धि नहीं होती, तापमान समान रहता है। यह वायुयान चालकों के लिए आदर्श मानी जाती है। जो वायुयान हवाई जहाज उड़ते हैं यह समताप मंडल में ही उड़ते हैं। इस मंडल में जलवाष्प, धूल कण नहीं पाए जाते हैं और इसमें बादल भी नहीं होते हैं। और इसमें जो महत्वपूर्ण ओजोन परत इसमें पाई जाती है जो सूर्य की आने वाली पराबैंगनी किरणों को अवशोषित करती है। अगला है मध्य तापमान। इसकी ऊंचाई 80 किलोमीटर तक होती है और ऊंचाई बढ़ने पर इसमें तापमान में गिरावट होती है।
अगला है आयन मंडल, इसे तापमंडल भी कहा जाता है। इसकी ऊंचाई लगभग 50 किलोमीटर 400 किलोमीटर तक की होती है और इस मंडल में तापमान तेज़ी से बढ़ता है और इसमें रेडियो तरंगे इसी में होती हैं। भामंडल सबसे ऊपरी परत होती है, इसमें तापमान लगभग पचपन सौ अड़सठ सेल्सियस तक होता है और इसमें हाइड्रोजन हीलियम गैस पाई जाती है। अगला प्रश्न, उत्तर प्रदेश की वह कौन सा एकमात्र जिला है जिसका सीमा झारखंड राज्य से लगती है? Option A Varanasi, option B Sonbhadra, option C Chandauli, option D Mirzapur. तो इसका उत्तर है सोनभद्र, ऑप्शन बी, जो झारखंड से सीमा लगाता है। उत्तर प्रदेश के उत्तर में उत्तराखंड, हिमाचल प्रदेश और उत्तर पूर्व में नेपाल देश है। इसके उत्तर पश्चिम में दिल्ली और हरियाणा है। इसके पश्चिम में राजस्थान है। इसके दक्षिण पश्चिम में मध्य प्रदेश, इसके पूर्व में बिहार और इसके दक्षिण पूर्व में झारखंड और छत्तीसगढ़ हैं। सोनभद्र मात्र एक ऐसा उत्तर प्रदेश का जिला है जिसकी सीमा केवल झारखंड से लगती है। जिला है जिसकी सीमा मध्य प्रदेश, झारखंड, केवल मध्य प्रदेश, झारखंड, बिहार राज्य से सीमा लगती है। सोनभद्र उत्तर प्रदेश का एकमात्र जिसकी सीमा झारखंड राज्य से लगती है। उत्तर प्रदेश की जानकारी के बारे में, उत्तर प्रदेश का गठन एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन को हुआ। राज्य का नाम उत्तर पश्चिम प्रांत अठारह सौ छत्तीस में, उत्तर पश्चिम आगरा और अवध प्रांत अठारह सौ सतहत्तर में, आगरा और संयुक्त प्रांत अठारह सौ नौ में और संयुक्त उत्तर प्रदेश चौबीस जनवरी उन्नीस सौ पचास को इसका नाम उत्तर प्रदेश रखा। उत्तर प्रदेश के बारे में भौगोलिक स्थिति, उत्तर प्रदेश का क्षेत्रफल लगभग दो लाख चालीस हज़ार नौ सौ अट्ठाईस वर्ग किलोमीटर है, जो भारत के क्षेत्रफल का सात पॉइंट तैंतीस परसेंट है। अक्षांश से तेईस बावन उत्तरी अक्षांश से तीस अट्ठाईस उत्तरी अक्षांश तक देशांतर है। प्रदेश का सबसे पूर्वी जिला बलिया है। प्रदेश का सबसे पश्चिमी जिला शामली है। प्रदेश का सबसे उत्तरी जिला सहारनपुर है। दक्षिणी जिला सोनभद्र है। सबसे बड़ा जिला लखीमपुर है। सबसे छोटा जिला हापुड़ है। सहारनपुर से सटे राज्यों की संख्या तीन है, हरियाणा, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड। प्रदेश में कृषि जलवायु नौ है। प्रदेश की सबसे बड़ी नहर है शारदा नहर और मध्य प्रदेश का तीन तरफ से घिरा हुआ है ललितपुर। अगला प्रश्न, पश्चिमी विमोक्ष विक्षोभ के कारण निम्नलिखित में से किस राज्य में वर्षा होती है? Option A Punjab, option B West Bengal, option C Kerala, option D Gujarat. तो इसका उत्तर है पश्चिमी विक्षोभ से पंजाब में वर्षा होती है।
पश्चिमी विक्षोभ के कारण पंजाब राज्य में वर्षा होती है। पश्चिमी विक्षोभ अतिरिक्त उष्णकटिबंधीय तूफान है जो भूमध्य सागर से उत्पन्न होता है और पूर्व की ओर बढ़ता है। पश्चिमी विक्षोभ भारत मौसम विज्ञान के अनुसार पश्चिमी विक्षोभ ऐसे तूफान हैं जो कैस्पियन और भूमध्य सागर में उत्पन्न होते हैं। याद रखें, पश्चिमी विक्षोभ कैस्पियन सागर भूमध्य सागर में उत्पन्न होते हैं। उत्तर पश्चिम भारत के गैर मानसूनी वर्षा के लिए जिम्मेदार होते हैं। इन्हें भूमध्य सागर से उत्पन्न होने वाले वही रूप वही उष्ण कटिबंधीय तूफान के रूप में भी चिन्हित किया जाता है। जय निम्न दाब का क्षेत्र है। उत्तर पश्चिम भारत के अचानक वर्षा, बर्फबारी और कोहरे के लिए जिम्मेदार है। पश्चिमी विक्षोभ का अर्थ होता है, इसके नाम से निहित है, यह पूरब से यह पश्चिम से पूर्व की दिशा की ओर आते हैं और यह सबसे जो पहले वर्षा करते हैं वह भारत में पंजाब में की जाती है। पश्चिमी विक्षोभ से वर्षा होती है। अगला प्रश्न, पेट्रोलॉजी का अध्ययन क्या कहलाता है? भूमि, खनिज, शैल या मिट्टी? तो पेट्रोलॉजी में पढ़े जाते हैं शैल। अब हम शैलों के बारे में ज़्यादा, पेट्रोलॉजी शैलों का अध्ययन करता है। आग्नेय, कायांतरित, अवसादी, वे क्रियाएं जो इन्हें बनाती उन्हें बदलती रहती हैं। तो एक एक कर आग्नेय शैल, आग्नेय शैल का निर्माण पृथ्वी के आंतरिक भाग से मैग्मा और लावा से हुआ है। याद रखें, मैग्मा और लावा से इनका निर्माण हुआ है। इसके प्राथमिक शैल भी कहा जाता है। मैग्मा ठंडा होकर घनीभूत हो जाने से आग्नेय का निर्माण होता है और इन चट्टानों में आर्थिक रूप से उपयोगी मानी जाती हैं। इनमें लोहा, निकल, तांबा, सीसा, जस्ता, क्रोमाइट, मैंगनीज, सोना आदि प्लेटिना पाए जाते हैं। और झारखंड में पाए जाने वाला अभ्रक इसी में मिलता है आग्नेय शैलों में। आग्नेय शैल चट्टान कठोर और रेबेदार होती हैं। इन चट्टानों पर रासायनिक अपक्षय बहुत कम प्रभाव पड़ता है। इनमें किसी भी प्रकार से जीवाश्म नहीं पाए जाते हैं। चट्टानों का अधिकांश विस्तार ज्वालामुखी क्षेत्रों में पाया जाता है। अगली है अवसादी चट्टान। पृथ्वी सतह की शैलें अपक्षयकारी कारणों से प्रति अनावृत रहती हैं। ये विभिन्न प्रकार के विखंडों से विभाजित होती हैं। ऐसे उपखंडों को विभिन्न वर्णित कारणों से संभव निहित होती हैं। अवसादी चट्टानें अधिकांश परतदार होती हैं। इस पर अपक्षय का प्रभाव जल्दी पड़ता है। इसमें वनस्पति जीव जंतु के जीवाश्म बड़ी मात्रा में मिलते हैं। खनिज तेल अवसादी चट्टानों में पाए जाते हैं। अप्रवेश चट्टानों के दो परत के बीच यह प्रवेश शैल की परत पाई जाती है। इस, इस तो खनिज तेल के लिए अनुकूल स्थिति बन जाती है। दामोदर, महानदी, गोदावरी नदी के बेसिन को अवसादी चट्टानों कोयला पाया जाता है। रूपांतरित क्रम की चट्टानें, यह दाब आयन और ताप के परिवर्तन की क्रिया के फलस्वरूप इन शैलों का निर्माण हुआ है।
इनके ऊपरी शैलों का निचली शैलों के दबाव पड़ता है तो इसका यंत्र होती है। इसमें स्लेट है, सिल्ट है, संगमरमर है, क्वार्ट्ज है, रूपांतरित शैलों के उदाहरण हैं। अवसादी और आग्नेय चट्टानों के दाब और ताप के परिवर्तन के कारण रूपांतरित चट्टानों का निर्माण होता है। इन शैलों में रवे भी पाए जाते हैं, रवे क्रिस्टल भी पाए जाते हैं। यह अन्य शैलों से अधिक कठोर होती हैं और इसे छिद्र नहीं होते। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन सा रॉक सिस्टम भारत के नब्बे परसेंट से अधिक कोयला प्रदान करता है? तो इसका उत्तर होगा गोंडवाना क्षेत्र, ऑप्शन डी। गोंडवाना क्षेत्र का नब्बे परसेंट से अधिक कोयले की आपूर्ति करता है। गोंडवाना भूमि की नाम गोंडवाना के ऊपरी पैलियोजिक और मेसोजिक संरचनाओं के नाम से भी जाना जाता है। भारत में प्रमुख कोयला उत्पादन, भारत में कुल विद्युत उत्पादन में कोयले का योगदान चौवन परसेंट है। भारत में कुल संचित भंडार का निन्यानवे परसेंट कोयला गोंडवाना संरचना में पाया जाता है, जिसका निर्माण कार्बोनिफेरस और फेबियन काल से हुआ है। शेष कोयला टर्शियरी काल का है। गोंडवाना कोयला क्षेत्र मुख्य रूप से दामोदर, सोन, महानदी, गोदावरी, पेंच, वर्धा आदि नदियों के घाटों में पाए जाते हैं। दामोदर घाटी का कोयला झारखंड, पश्चिम बंगाल की झारिया, बोकारो, गिरिडीह, कर्णपुरा आदि कोयला क्षेत्र है। सोन घाटी कोयला क्षेत्र मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश, सिंगमोर, सोहागपुर, उमी, उमरिया, तातापानी कोयला क्षेत्र, महानदी घाटी कोयला क्षेत्र छत्तीसगढ़, उड़ीसा में कोरबा और लालचर क्षेत्र, गोदावरी नदी घाटी कोयला तेलंगाना में सिंगरेनी कोयला, वर्धा घाटी क्षेत्र है महाराष्ट्र में चंद्रपुर, यवतमाल और नागपुर क्षेत्र। टर्शियरी कोयला क्षेत्र है मेघालय, उत्तरी असम, अरुणाचल प्रदेश, Jammu Kashmir. Coal India Limited CIL राष्ट्र राज्य के स्वामित्व वाली कोल इंडिया लिमिटेड नवंबर 1975 में अस्तित्व में आई। इसकी स्थापना के वर्ष में उनासी मिलियन टन के साधन उत्पादन वाली कोयला लिमिटेड आज विश्व की सबसे बड़ी कोयला उत्पादक और सबसे बड़ी कॉरपोरेटिव निर्यातक के रूप में है। यह एक महारत्न कंपनी है। अगला प्रश्न, लाल सागर उदाहरण है ज्वालामुखी घाटी का, ऑप्शन इरोडेड वैली का या अक्षीय गर्त का या यू के आकार की घाटी का। तो इसका उत्तर है अक्षीय गर्त का उदाहरण है लाल सागर। लाल सागर अक्षीय गर्त का एक उदाहरण है। लाल सागर दो विवर्तनीय प्लेटों, अफ्रीकी प्लेट और अरब प्लेट के बीच फैला हुआ है। यह है लाल सागर। देखो आप ये देख सकते हैं चित्र में, लाल सागर है। यह एशिया और अफ्रीका को अलग करता है लाल सागर। लाल सागर के बारे में जान लेते हैं। लाल सागर एक अर्ध संलग्न उष्णकटिबंधीय बेसिन है जो उत्तर पूर्व में अफ्रीका, पश्चिमी और पूर्व में अरब प्रायद्वीप से घिरा हुआ है। लंबा और संकीर्ण आकार का बेसिन भूमध्य सागर के मध्य, उत्तर पश्चिम और हिंद महासागर के दक्षिण पूर्व तक फैला हुआ है। उत्तरी छोर पर यह अकाबा की खाड़ी और स्वेज खाड़ी से अलग हो जाता है। तो याद रखें कौन कौन सी खाड़ी है भाई? अकाबा की खाड़ी और स्वेज की खाड़ी से अलग हो जाता है, जो स्वेज नहर के मध्य में भूमध्य सागर में जुड़ता है। दक्षिणी छोर से यह बाब लाल मेदेत जलमंडल के द्वारा अदन की खाड़ी और बाहरी हिंद महासागर से जुड़ा हुआ है। यह रेगिस्तान या अर्ध रेगिस्तान क्षेत्रों से घिरा हुआ है, जिसमें कोई भी बड़ा ताजे पानी का प्रभाव नहीं है। तो निर्माण, इसका निर्माण चार से पाँच मिलियन वर्षों लाल सागर आकार प्राप्त हुआ है। धीमी गति से समुद्री फैलाव इसे भूगर्भीय रूप से पृथ्वी पर सबसे कम आयु के समुद्र क्षेत्रों से रूप में निर्मित करता है। वर्तमान में यह बेसिन वर्ष एक पॉइंट एक से दो सेंटीमीटर की दर से चौड़ा हुआ है। जैव विविधता, लाल सागर में अदृश्य और कछुआ, डोंग, डॉल्फिन और अन्य मछली भी पाई जाती हैं। लाल सागर का नाम, लाल सागर के नाम के संदर्भ में विभिन्न सिद्धांत प्रचलित हैं। इसमें सबसे लोकप्रिय पानी की सतह के पास ट्राइकोड्रियम इरिथियम नामक एक लाल रंग के शैवाल की उपस्थिति माना जाता है। तो याद रखें, ट्राइकोड्रियम इरिथ्रियम एक लाल रंग के शैवाल है, इसके नाम पर इसका नाम लाल सागर पड़ा। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में कौन सी स्वसतानी संरक्षण रणनीति का उदाहरण नहीं है? तो ऑप्शन ए है बायोस्फीयर रिजर्व, ऑप्शन बी है बॉटनिकल गार्डन, ऑप्शन सी है राष्ट्रीय उद्यान, ऑप्शन डी है पवित्र उपवन। तो इसका उत्तर है बॉटनिकल गार्डन स्वसताई संरक्षण रणनीति का उदाहरण नहीं है। तो संरक्षण वन्य जीवों की प्राकृतिक संसाधनों की सुरक्षा, रखरखाव, प्रबंधन, पूर्ण स्थापन संरक्षण का आम तौर पर दो प्रकार से विभाजित किया गया है। इन सीटू कंजर्वेशन संरक्षण, ex situ conservation. In situ conservation इससे तात्पर्य है जिसके वास्तविक स्थान पर या उससे उत्पत्ति के स्थान पर सीमित। सीटू संरक्षण का उदाहरण है आरक्षित सुरक्षित क्षेत्रों का गठन करना। यह अपने प्राकृतिक आवास के लिए एक लुप्त पौधे या प्रजातियों की रक्षा के लिए प्रक्रिया है। सीटू के अंतर्गत राष्ट्रीय, इसके अंतर्गत राष्ट्रीय उद्यान, वन्य जीव अभ्यारण्य, जैवमंडल रिजर्व आते हैं। ये हम पढ़ चुके हैं सरिस्का राष्ट्रीय उद्यान राजस्थान में, ये हम पहले पढ़ चुके हैं, इसे हम रिपीट नहीं कर रहे हैं। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन सा सम्मिलित नहीं है? तो बंदरगाह है, एक साइड देश है। तो रॉक्स डैम बंदरगाह नीदरलैंड में है, बिल्कुल सही है।
इग इगरा का बंदरगाह चीन में, ये गलत है। मोंटेवीडियो उरुग्वे में सही है। जकार्ता में, जकार्ता इंडोनेशिया में सही है। तो ऑप्शन जो इसका बी है वो गलत है, सॉरी ऑप्शन बी इसका सही है। तो अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा देश विश्व में चाय का सबसे अधिक बड़ा निर्यातक है? Option A Bharat, option B चीन, ऑप्शन सी केन्या और ऑप्शन डी श्रीलंका। तो इसका उत्तर है ऑप्शन बी निर्यातक चाय का। भारत का चाय का उत्पादक, भारत में चाय सबसे बड़ा उपभोक्ता है। भारत दुनिया चाय का सबसे बड़ा उत्पादक है। पहले नंबर पर चीन है, चीन सबसे ज़्यादा चाय का उत्पादन करता है और दूसरे पर भारत करता है। और भारत दुनिया के चाय का चौथा सबसे बड़ा निर्यातक है। अंतर्राष्ट्रीय चाय दिवस दिसंबर 2019 के संयुक्त राष्ट्र महासभा द्वारा घोषित किए गए चा, चाय दिवस हर साल 21 मई को मनाया जाता है। अगला प्रश्न है, सूची एक को सूची दो से मिलाइए। तो एक साइड दी गई है जनजाति और दूसरी साइड दी गई है क्षेत्र। तो हम सीधा इसका ऑप्शन जान लेते हैं। सी ऑप्शन का सही है। तीन का क्या है? तीन का है, ए का है तीन, ए का तीन है। जो खिच खिच जनजाति है वे मध्य मध्य एशिया में पाई जाती है। फिर बी का है चार, बुशमैन जनजाति पाई जाती है कालाहारी में। और सी का है एक, जो एनू जनजाति है वो जापान में पाई जाती है। और डी का है दो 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 दो, डी का वुहान ये पाई जाती है अरब सागर में। तो हम कुछ महत्वपूर्ण जनजातियों को मैप के थ्रू जान लेते हैं। तो हम मैप देखो, ये खासी खासी जनजाति देखो आपके यहाँ असम में है, अरुणाचल प्रदेश है, मेघालय, इनमें खासी पाई जाती है जनजाति। फिर है भील जनजाति राजस्थान में है, मध्य प्रदेश में भील जनजाति पाई जाती है। गड्डी जनजाति ये हिमाचल प्रदेश में पाई जाती है, गड्डी जनजाति। धोदिया जनजाति गुजरात में पाई जाती है, धोदिया जनजाति गुजरात में। अंगामी जनजाति जो पाई जाती है ये मेघालय के हिस्से में पाई जाती है अंगामी जनजाति। चकमास जनजाति जो पाई जाती है ये त्रिपुरा के स्फीयर में पाई जाती है। ओरन जनजाति ये थोड़ा सा यहाँ पर पाई जाती है उत्तर प्रदेश के आसपास में ओरंग। और चिंचू जनजाति जो पाई जाती है, चिंचू जनजाति ये तमिलनाडु आंध्र प्रदेश के हिस्से में पाई जाती है चिंचू जनजाति। संथल जनजाति ये पश्चिम सिक्किम के एरफेर में, पश्चिम बंगाल, असम, इनमें बिहार में पाई जाती है। ज्वारा जनजाति जो पाई जाती है ज्वारा जनजाति जो पाई जाती है यहाँ पर पाई जाती है मेघालय के आसपास के इलाके में। तो यदि ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें। अब हमारी जो ज्वारा जनजाति है अंडमान निकोबार यहाँ पाई जाती है, आपको बता देते हैं। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और अपने दोस्तों को भी इस वीडियो को शेयर करो। आप हमें इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं, जिसकी आईडी है का नाम है Kamyabitak नाम से है, Kamyabitak, उससे हम इंस्टा पे फॉलो कर सकते हैं, फेसबुक भी कर सकते हैं। आपसे फिर कहता हूँ, वीडियो अच्छी लगी तो दबा के लाइक करो और दबा के शेयर करो। वीडियो देखने के लिए सभी को धन्यवाद।